है यह व्यार्ट असलाम अलेकूं मेरे नाम हमजा पीर्जादा और आप देखरें प्यार्ट सिटीड गाइस आज के कॉंसेप्ट जो है वीजे मेर का आप लोग ने कॉंसेप्ट दिखा होगा लोजिंग माइसेट तो गाइस यह उससे मिलता जूलता है लेकिन इसमें बहुत स इसमें सब कुछ में आप लोग को बताने वालों कि सब कैसे करना तो वीडियो को आंट तक देखिए का आप लोग के लिए बहुत जादा नौलिजिएबली वीडियो होने वाली है तो चलिए विदाओर विजिटाइम इस वीडियो को शुरू करते हैं तो गाई सबसे बिले आप लोग को इस तरह की से पिक्चर लेनी है तो इसमें मैंने कोई शर्ट ये टीशर्ट नहीं पहनी है तो आप लोग पहनना चाहिए तो पहन सकते हैं यहां पर आप लोग हैंड और मेरी जो मैं सिट हुआ हूँ जा पर वह देख लें क्या पोईशन क्लस में पाइणसर में यहां और यहां पर यहां पर च्भाएशना के उनए को हूँ जाँगा और यहां पर एंप्ट पर होगा मैं वह आपर सीम्पर बेंगिंडगर लूा इसको पूरै बेंगरंएं कर चैके को ब्लास कर दूए इसको ब्लाएबग्र ऑर धर आपको लेना पड़ेगा अब यहां पर एड़ फोटो में आगिया हूं यहां पर अपनी मॉडिल इमेजली मैंने और इसको मैं तोड़ा सा उप्रा की तरफ को कर रहा हूं क्योंकि मुझे आउर ग्लास अपने बॉड़ी के काउडिंग बनाना है पोस्ट लेने के बाद तो अ इससरे कड़ना पड़ेगा तो ही देखेए बिल्कुल दिसेंटर में और इससरे करना पड़ेगा उरुए इ Springs करके अब लगोर्टी में सारी चीज़ों का लिंक मिल जाएगा डाउलोड कर सकते हैं अब यहां पर फिर्स में जाओंगा क्योंकि सारा पर्क हमारा जादतर यहां पर डो टूल में होगा ठीक है तो अब यहां पर जोए मैं लेयर वाले उप्शन में जाके फिर्स लेयर वाली एप्शन यानि एम्टी एट करूँगा मैं इसकी पहले ऑफिसिटी 75% कर लेता हूं और आप लोग को लाजमी करना है उसके बाद एम्टे लेयर एट करेंगे फिर्स पर रखा हुआ है मैंने फिलालोड के लिए अब यहां पर फोटो में जाके अपना मॉडिल इमेज एट करूँगा इसको थोड़ चुका है पोजिशन पर तो अब हम यहां पर क्या करेंगे इस वाली लेयर को हम ड्रेक कर देंगे सेकंड नमबर ठीक है तो हम आवर ग्लास के अंदर आ चुके हैं यहां पर आवर ग्लास के लिए मुझे रेस करना पड़ेगा तो यहां पर फस्वाला ब्रश है और इसकी हा सरकल पसItा और टिक है और लो वाली यहां यॉश कर सकते हैं तो अप आप लोग को उड़े लिए अपकी और हैंकि that you पॉइंट जो है यानि को बिलकुल आप लोग का बिलकुल सेंटर। मेंना चाहिए एक्सेक्ट आपको नियुरिकल सेट हो गी है और दखें यहां से एरे, एरे उपपरोलिये के लिए यहाँ परे में जिये सफत्र एक्टर यह नहीं लिया मैंने और इसका वाला पॉर्ट ऑड़राट होनुहरा सोरफिर हो उपफर दिनके हों करें एक्थर एक्षञ लाओं और इसको हाइन लगे world का से हैट कर दूँगा तो यह नीचे वाले साइस दो पर वाले इस तरीके करना है अब देखें जो तो एक्स्टा एर्या था यह सारा फिल हो चुका है और अब देखें अब मैं आपको बता हूँ यहाँ पर क्या करना है तो यह जो एम्ट एरेसा आप लोग को सिंपल वहां से स्टार्ट करना है और इसको थोड़ा सा सेंट होते हैं आपने देखा होगा जिग-जैक पोजिशन करना है तो यहां पर हम से女ायिक कर लेंगे तो यहां पर लोग को यहां पर लोग करूब करेंगे की पर रखना है उसको उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा जूम करके प्लस फोटो में जाएंगे और यहाँ पर जो एक सेंड है मैं वो सेलेक्ट कर नहीं है ठीक है इसको सेलेक्ट करा और हमारे जो हैंड का बिल्कुल सेंटर पॉइंट आ रहा है वहीँ पर आप लोग को करना है देखें आप लोग देश सकते हैं जहां पर मैं कर रहा हूं और यहां पर रखा हुँ को और यहां पर डुबारा से प्लस फोटो में जाके सेकंड वाली वाली मेलज है यानी सेंट की वैड़ करनी है जो राइट साइट पर यूसे करेंगे है तो आप लोग को इसको लैक के जो फिंगर से उस्में नहीं बिल्कुल लैक से सेंटर रहा है आपको वहीं पर रखना है तो देखें जहां पे मैं रखा रहा हुं एक बिल्कुल पर एक यहां पर रेंज कर करूंगा और यहां पर मुझे थोड़ा साइरेस करना पड़ेगा लैक्स को रहेंड को तो यहां पर देखें सेकिंड और उसमें जाके ऑप्शन में जाके हैं पर सेकिंड वाला जो ब्रश है वह आप लोग लेना है ठीक है इस तरीके से लेंगा ऑपिसिटी परसन है अलकल का सा तोड़ा सा और उपड़ सा आप लोग को इसको रहेंगा तो यह सारा बर्वार को बताऊंगे मैंने क्यों कर रहा है ठीकिए इस तरह के साफ लोग कर लें इसको और अब जो करने वाला हो स्टेप मेरे बैकराउंड रेस कर यानि जो मेरे रेर के बीचे वाइड नह प्रफ में जाना है और यहां पर मैंने हाप स्टीन पर सेलेक्ट करा हुए तो इसका थोड़ा सा पहले साइज चोटा कर लेता हूं बहुत बड़ा हो रहा है तो यहां पर इसका वार्प में जाके साइस 16 परसंट रखे और अपने जो है लैग है बिल्कुल में जो मेरी सेंड क का जो सेंटर है उसको वहीं पर उसीं पर एंगो के तो यहीं हमारे जो रायर इक हमें को सब्सक्राइट तसके NICK गोना सब में पर अको पर कर सक्राइब कर लिहां अब कर दिए के अब यहाँ पर बैक जाएंगे आप लोग बापसी से तो यहाँ पर आपaire ही इसको अंड़ कर देंगे वाले स्टेप को अंड़ कर दिया उसके बाद आप लोग वापसी जाएंगे डॉट में जाने के बाद सब्सक्राइब में जाएंगे और आपकी जो जिस पर ल वाली जगहाओ पर हम लोग रेस्ट कर देंगे तो यहां पर जो फॉलिंग सेंड है यह मैंने यहां पर तीन आड करी हुए है तो आप लोग अपने असाब से देख लिए जिए कौन सी वाली जो है आपके लिए सूट हो रही है यानि आपके लेक्ट पर जो अच्छी लग रह हो यहाने चाहिए तो और सब यहाली मने यहाली यहां पर लृफफ राइट होका जीप सा लगेगा तो यहQuery सेंट्र वाली सेंड कर रही है तो यहांपर देखें। इसको मैं लगा लेता हूँ तो गाइस जी थोड़ा फिनिशिंग पर काम होगा तो आप लोग इसको थोड़ा सा टाइम देगा मैं यहां पर फास्ट कर रहा हूं वरना वीडियो बहुत जादा बड़ी हो जाएगी और लड़ी बहुत जादा बड़ी है तो देखें यहां पर में सारे लेक्स दोनों लेक्स पे और अपने जो हैंड के लिए मैं यह चीज यूज़ कर रहा हूं और जो हमें जो लग रहा है कि यहां पर सईसे नहीं हुआ तो आप लोग एक बार दुबारा से फोटो में जाके उसी जगह पे दुबारा से भी इस चीज़ को एड़ कर सक अब यहांपे एड़ फोटो में जाके यहांपे यो है आपको एक जो हेवाली पेंचई लेनी है तूर दुखजया और देखें भी से लेक लेक्स के लिए कर लिए और इसपर लिए कहीं नहीं कि बिल्कु लगए इसी सेंड में चीज मिक्स हो जाएगी ठीक है इस तरह किसा आप लोग ने कर लिया और इसको भी मैं आप यहां पर रन करता हूं और आप यहां पर आप लोग वापसी सेट फोटो में जाएंगे और यहां पर जो यह रोज की पेंजी है सिंपल करेंगे इसको मैंने जो अपना जो पोस्ट दिया था उस हिसाब से मैं यहां पर इसको लगा लेता हूं तो ठीक है इसना आप लोग इसका साइज रख सकते हैं इतना मैं रख रहा हूं यह आप लोग अपने कॉर्डिंग भी बॉडिंग आप लोग इसको कर लिजेगा तो इसको इरेज कर लीजेगा फिंगर के अकॉर्डिंग ठीक है तो यहां पर in यहां पर इसको फटा फट से में इरेस कर लीता हूं और अब यहां पर में इसको टन कर देता हूं और अब यहां पर में एट फोटो में जाके अपना लोगो एड़ कर लेता हूं ठीके फिनिशिंग वर्क होता है तो पहले थोड़ा से इसको मैं यहां से तोड़ा सा एरेस कर लेता हूं गाइस यह जीप सा लग रहा है बहुत जा और इसको simple में left bottom में use करने वाला हूं ठीक है तो यहां पर मैं इसको done कर देता हूं तो guys अब जो मैं इसमें use करने वाला हूं वो है tools में जाके adjust यानि जो है मैं इसमें dodge का effect देने वाला हूं तो इसके लिए मुझे adjust में जाना पड़ता है और यहां पर मैं इसके ओपर पूरी एक वीडियो बना जूगा हूं तो इसमें बता देंगा आपको brightness और saturation आप लोग को इसमें minus करने पड़ेंगी highlight का तो इसके ओपर मैं dodge and burn के ओपर भी एक पूरी वीडियो बनाई हुई है आप लोग जाके देख लें बहुत जादा नॉलिजबी वीडियो है और guys इससे यह ह हुआ कि इससे देखें मेरी picture में जो glowing आएगी अच्छा सा texture आएगा लुक आएगा तो वो सारा चीज इसी सही आती है मैं dodge की use करता हूं तब ही आते है लेकिन इसके ओपर बहुत जादा time लगता है सीखने में तो इसके ओपर मैंने वीडियो बनाई हुई है आप लोग है किसे रखनी है तो देखें इसे के सैट कर लेंगा आप लोग शर्ट टीशर पहने हुएंगे तो आप लोग को फिर इसकी डॉल्स की इफेक्ट की जहुरत नहीं है आप लोग अपने फेस पर दे दीजिएगा जैसे यहां पर थोड़ा सा ही वरके पहले सलेक्टिव में च चैस की और हैंड के साइट पर वहां पर आप लोगो सिंपल कर रखना है और यहां पर इसको बिल्कुल रखना है परफेक्टली हैर को अपने पैंट से दूर रखना है उसके बाद यहां पर आने के बाद जो है सिंपल इसकी हाइलाइट जो है आप लोग प्लस में रखेंग हो हमें यहां पर यहां पर नोग अब थोड़ा सा और वर्क है वह आप लोग यहां पर इसका करना पड़ेगा उसके लिए आप लोग को यहां पर कलर वाले option में जाना है यहां पर temperature जो है simple minus में 4 करना है ज्यादा नहीं है माइनस फ़ॉरिया इहाँ और उसके बाद यहाँ पर टैक्जिर वाले में प्लस तू परसन्न आपको देना हूं टू परसनिकर यहाँ पर एड़ हग करना है कि इस तरह के दिख ले집aty और यहां पर हम लोग चले याएंगे करद वाले यांगे मिक्स में यहां पर औरिंज वाले हमने स्लैक करें जो हमारी स्किन से रिडेट होता है इसकी सेट्वेशन आप लोग माइनस कर देंगे minus 60 यहाँ पर आप लोग कर देंगे जो आप लोग देखे लिए अपने body coding और यहाँ पर yellow वाले में जाके इसकी भी situation आप लोग को minus करनी है लेकिन इसकी आप लोग जादा नहीं करेंगे इसकी आप लोग करेंगे minus 40 इसके इसकी आप लोग करेंगे तोगास अब यहाँ में क्या करनी है हम लिए उसमें profile लेंगे तो यहाँ पर profile वाले में सल जा यहाँ पर यहाँ एक यहाँ पे artistic 04 वाले filter दॉट और इसकी आप लोग को यूज करना है यहाँ आप लोग इसको 40 % यूज करना है ठीक है गाइस तो देखें काफी अच्छा लूग हो जाएगा हमारी हमारे कलर दिन बहुत अच्छी हो गई है तो बिफोर और आफ्टर आप लोग देख सकते हैं तो गाइस आई होप आप लोग को पसने होगी वीडियो अगर या आप लोग लोग करें तो मुझे लाजमी से पर टाइग जरूर करेंगा इंशालला अगली वीडियो में लगाता हूँ कि जब ताना खायर रखेंगा खुदा आफिस